Hello students, I hope you are doing good. अगर आपने लास्ट लेक्चर जो हमने किया था, अगर आपने वो रिवीजन किया होगा तो आप लोगों को याद होगा कि लास्ट क्लास में हमने बात की थी अबाउट the epistatic jeans और the epistasis. उसके दो टाइप्स के बारे में जाना था, that was your dominant epistasis and recessive epistasis. हमने एक एग्जाम्पल के साथ डिस्कशन को अपने कंटिन्यू किया था, that was dominant epistasis का था जो कि, and that was your Cucurbita pepo और समर स्क्वैश। और नेक्स्ट हमने बात की थी अबाउट the supplementary jeans, उसका भी आपका एक एग्जाम्पल हमने डिस्कस किया था, that was your coat colour in mice, हमने उसकी बात की थी, ठीक है। सो I hope आपको क्लास, लास्ट क्लास जो हमने डिस्कस किया था वो आपको क्लियर था, क्योंकि आज की क्लास के अंदर हम बहुत ही एक इलेबोरेट और इम्पोर्टेंट टॉपिक के साथ शुरुआत करने वाले हैं, that is your sex determination. आप एक ऑर्गेनिज्म का सेक्स कैसे डिटरमाइन करते हैं, और हम थोड़ा सा इंट्रोडक्शन लेंगे अबाउट your mutation, ठीक है। तो चलिए let's start with sex determination, ठीक है। तो चलिए आप अपने हैंड रिटन नोट पे ध्यान देंगे अबाउट सेक्स डिटर्मिनेशन। मैंने अभी आपके साथ ये चर्चा की थी, डिस्कशन किया था कि सेक्स डिटर्मिनेशन आपके ट्वेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है जेनेटिक्स का, ठीक है। तो सेक्स डिटर्मिनेशन नाम से आपको थोड़ी सी भनक हुई होगी, what is sex determination, ठीक है। मतलब जो ऑफस्प्रिंग्स हैं वो एक लड़का होगा या तो वो एक लड़की होगी, मतलब एक मेल होगा या तो एक फीमेल होगा, इसका डिसीजन ये डिसाइड कैसे होता है, ठीक है। तो उसी के बारे में हम इसमें अलग-अलग टेक्निक्स पढ़ेंगे, अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स में क्या-क्या टेक्निक्स हैं, क्या-क्या कैसे डिसाइड होता है कि जो एक ऑफस्प्रिंग है वो मेल होगा या फीमेल होगी, इसके बारे में इस टॉपिक के अंडर हम डिस्कशन करेंगे, ठीक है। तो देखिए होता क्या है, डेफिनेशन देखते हैं सेक्स डिटर्मिनेशन की। तो sex determination system in genetics is a biological system that determines the development of sexual characteristic in an organism. जैसा कि आपको बताया, जैसे कि देखिए मेल के जो कैरेक्टर्स होते हैं, फीमेल के बॉडी के जो कैरेक्टर्स होते हैं, ऑर्गन्स होते हैं, सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स होते हैं, प्राइमरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स होते हैं, ठीक है। वो कैसे एक ऑर्गेनिज्म के अंदर डिसाइड होता है, वो हम किस सिस्टम की मदद से करते हैं, सेक्स डिटर्मिनेशन की मदद से करते हैं, ठीक है। तो in many species sex determination is genetic. Male and females have different alleles or even different genes that specify their sexual, sexual morphology. इसको अगर आप ह्यूमंस में लेके समझें, क्योंकि आप खुद उससे काफ़ी आप रेलिवेंट रखते हैं, कुछ आप समझते हैं उसके बारे में। तो देखिए मेल का जो जेनेटिक ऑर्गेनाइजेशन होता है ह्यूमन बींग्स के अंदर क्या होता है, एक एक्स होता है, एक वाई होता है, एक फीमेल का क्या होता है, एक एक्स होता है और एक एक्स होता है, ठीक है। ये तो आपको याद होना चाहिए, ठीक है। तो ये कहाँ से आता है? ये माँ के वूम से आएगा, फादर के स्पर्म्स की मदद से आएगा, माँ के एग की मदद से आएगा। तो वही लिखा है यहाँ कि ये डिसाइड करने के अलग-अलग तरीके हो सकते हैं। हो सकता है कि उनकी बनावट में अलग-अलग एलील्स हों या डिफरेंट जीन्स भी हो सकते हैं जो कि बॉडी की बनावट, मॉर्फोलॉजी को डिसाइड करते हैं, ठीक है। तो ये जो सेक्स डिटर्मिनेशन है ये हम दो तरीकों से डिसाइड कर सकते हैं, एक मेल हेट्रोगैमेटी से, दूसरा फीमेल हेट्रोगैमेटी से, ठीक है। टर्म का अगर आप मतलब समझें, हेट्रोगैमेटी, ठीक है, ह्यूमंस को देख के समझिए, मेल का जो बनावट है शरीर का एक्स एंड वाई होता है, फीमेल का क्या होता है, एक्स एंड एक्स होता है। तो मेल के जो दोनों गैमेट्स हैं वो दोनों अलग-अलग हैं, एक्स एंड वाई, और फीमेल के जो दोनों गैमेट्स हैं वो सेम है, एक्स एंड एक्स। तो जो सेक्स, मैंने आपको बताया कि जो सेक्सेस अलग-अलग होते हैं ह्यूमंस के बॉडी के अंदर, एक लड़का जो जन्म लेता है that is due to the Y that is present in the body और the gametes of male, ठीक है। तो यही हुई मेल हेट्रोगैमेटी, ठीक है। मेल के बॉडी में जो अलग-अलग गैमेट्स होते हैं उसके वजह से सेक्स की डिटर्मिनेशन होती है, ठीक है। तो इसके एग्जाम्पल्स भी हम लेंगे जिसकी वजह से सेक्स, जिन ऑर्गेनिजम्स के अंदर अलग-अलग सेक्स की डिटर्मिनेशन होती है। कभी-कभी क्या होता है, कुछ ऑर्गेनिजम्स के अंदर क्या होता है कि फीमेल बॉडी के अंदर भी कुछ अलग-अलग गैमेट्स होते हैं जिसकी मदद से सेक्स की डिटर्मिनेशन होती है। तो पहला एग्जाम्पल लेते हैं हम मेल हेट्रोगैमेटी का, that is X X X Y type. ये सबसे कॉमन है, ह्यूमंस की बात कर रहे हैं। तो मेल हेट्रोगैमेटी मतलब क्या, दोनों जो गैमेट्स मिलके मेल की बॉडी को बनाएँगे वो दोनों अलग-अलग होंगे। मेल हेट्रोगैमेटी से आपको ये चीज़ क्लियर होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए एक्स एक्स, यहाँ पर देखिए दोनों गैमेट सेम है, तो ये कौन होगी, फीमेल होगी या मेल होगा? तो ये होगी आपकी फीमेल, ठीक है। और X and Y male heterogamety है, मतलब क्या, मेल के बॉडी के दोनों गैमेट्स अलग-अलग होंगे। तो ये देखिए एक्स एक्स हो गई फीमेल, एक्स वाई हो गया मेल। अब एक्स एक्स जो आपका यहाँ से जो गैमेट्स बनेंगे, एक में एक्स जाएगा, एक में फिर एक्स जाएगा। मेल से जो दो गैमेट्स बनेंगे that will be X and Y, ठीक है। चलिए हम बनाते हैं अब आपका प्यूनेट स्क्वायर। एक तरफ आपने एक्स वाई डाल दिया, दूसरी तरफ आपने एक्स एक्स डाल दिया, ठीक है। तो ये चारों ऑफस्प्रिंग्स का जेनेटिक मेकअप मिला, ठीक है। तो देखिए एक्स एंड एक्स मिला पहले ऑफस्प्रिंग में, सेम है, तो ये क्या हो जाएगी, फीमेल हो जाएगी, क्योंकि हम मेल हेट्रोगैमेटी पढ़ रहे हैं, बट ऑब्वियस है। दूसरे वाले का देखिए एक्स एंड वाई डिफरेंट हो गया, मेल हेट्रोगैमेटी है, तो ये क्या होगा, मेल, ठीक है। अगला हो गया देखिए एक्स एंड एक्स, तो फीमेल, क्योंकि सेम है दोनों, मेल हेट्रोगैमेटी पढ़ रहे हैं ना। अगला एक्स एंड वाई अलग अलग हैं, तो इसका क्या हो जाएगा, मेल होगा या फीमेल होगी, मेल होगा, ठीक है। इसके जो इस टाइप की फीमेल मेल हेट्रोगैमेटी का example X and X and X and X and Y type हुआ। इसके दो एग्जाम्पल्स ह्यूमंस तो आप समझते ही हैं, और दूसरा ड्रोसोफिला मेलानोगैस्टर, इसको हम फ्रूट फ्लाई भी कहते हैं। ये वाला जो ऑर्गेनिज्म है फ्रूट फ्लाई इसलिए कहते हैं क्योंकि फ्रूट्स पे पाया जाता है, बट ऑब्वियस है ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि जेनेटिक्स पॉइंट ऑफ व्यू से इस पर बहुत रिसर्च चल रही है, क्योंकि ये बहुत सारे वेरिएशन शो करता है ये ऑर्गेनिज्म, ठीक है। तो ड्रोसोफिला अभी अभी आपको आगे भी और काफ़ी बारी मिलेगा, ठीक है। तो ये दोनों जो हैं ये फॉलो करते हैं X X X Y type of male heterogamety, ठीक है। अब चलिए अब आपको सेकेंड एग्जाम्पल मैं दूंगी नेक्स्ट हैंड रिटन नोट में for the male heterogamety. I hope आपको ये सारी चीज़ें जो यहाँ हमने पढ़ी हैं वो क्लियर, ठीक है। चलिए अब पहला एग्जाम्पल था आपका X X and X Y type of male heterogamety, ठीक है। सेकेंड एग्जाम्पल है आपका एक्स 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 ओ और X naught type of male heterogamety, ठीक है। तो चलिए इसको समझते हैं। आपके लिए दूसरा वाला जो है एक्स ओ या एक्स ज़ीरो, ये क्या है, ये आपको थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा होगा, तो हम इसको समझेंगे। तो देखिए अगर आप देखें पहला जो है वो एक्स एक्स है, दोनों सेम गैमेट्स हैं, एकदम सेम टाइप है। मैंने आपको बताया कि हम पढ़ रहे हैं मेल हेट्रोगैमेटी, मतलब क्या दोनों अलग होने चाहिए, यहाँ तो सेम है, तो ये क्या हो जाएगी, फीमेल हो जाएगी। दूसरा है एक्स नॉट और X O X zero type, आपको जो कहना ज़ीरो टाइप कहेंगे ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब देखिए ये दोनों डिफरेंट होगा तो ये क्या हो जाएगा, मेल हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये ज़ीरो क्या है, क्या है ये, देखिए यहाँ पे जो मेल होता है नॉर्मली स्पर्म जो होता है मेल्स के अंदर वो कैरियर होता है क्रोमोसोम का, है ना। स्पर्म के अंदर ही क्रोमोसोम कैरी होता है, याद होगा आपको जो हमने स्ट्रक्चर बनाया था। लेकिन ये जो ऑर्गेनिजम्स हैं जो इस टाइप की मेल हेट्रोगैमेटी को फॉलो करते हैं, स्पर्म तो आ रहा है, गैमेट्स तो आ रहे हैं, लेकिन उनके अंदर क्रोमोसोम जो है वो मिसिंग है, ठीक है। इसीलिए ज़ीरो not, ठीक है। इसीलिए देखिए फीमेल जो है एक्स एक्स उसके पास है 24 क्रोमोसोम्स और जो मेल है उसका एक क्रोमोसोम तो मिसिंग है, इसलिए कितने सारे क्रोमोसोम्स हो गए, 23 क्रोमोसोम हो गए, ठीक है। तो इस टाइप की हेट्रोगैमेटी मेल्स के अंदर जो डिस्कवरी की थी वो किसने की थी, इसकी डिस्कवरी की थी मैकक्लंग ने, ठीक है। सो I hope आपको ये चीज़ क्लियर है। अब देखिए एक्स एक्स से जो आपको गैमेट्स मिलेंगे वो एक में एक्स होगा, दूसरे में एक्स होगा, दूसरे वाले में एक में एक्स और दूसरा वाला देखिए खाली है, एम्प्टी है।
ठीक है, क्योंकि एक क्रोमोसोम जो है वो मिसिंग है। और इसका जो कॉमन एग्जाम्पल है that is grass hopper, काफ़ी इंपॉर्टेंट, ठीक है, एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से। अब आप क्या करिएगा, आप प्यूनेट स्क्वायर बनाइएगा, ठीक है। तो एक तरफ आपने डाल दिया फीमेल्स का एक्स एक्स, दूसरे तरफ ये देखिए हमने बनाया यहाँ पे स्पर्म्स, ये जो बलून शेप्ड स्ट्रक्चर है, ठीक है, ताकि आपको क्लियर रहे। तो एक में आपने डाला एक्स, एक में खाली एम्प्टी है क्योंकि एक क्रोमोसोम जो है वो कम है। तो ये मिले हमें सारे ऑफस्प्रिंग्स, ठीक है। तो ध्यान दीजिए, अब एक्स एक्स जो पहला वाला मिला सेम हो गया, तो ये क्या हो जाएगी, फीमेल हो जाएगी। दूसरे वाले में एम्प्टी है और चौथे वाले में एम्प्टी है, तो ये दोनों दूसरा और चौथा क्या हो जाएगा, मेल हो जाएगा। और जो थर्ड है आपका उसमें भी सेम है, तो इसीलिए ये भी क्या हो जाएगी, फीमेल, ठीक है। सो I hope ये दो एग्जाम्पल्स के साथ आपको मेल हेट्रोगैमेटी जो है वो थोड़ी क्लियर है, ठीक है। So next will switch to female heterogamety, ठीक है। फीमेल हेट्रोगैमेटी क्या होती है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे आपको कुछ अलग टाइप का कॉम्बिनेशन दिख रहा होगा, जेड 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 डब्ल्यू, ये ऐसा क्यों किया? यहाँ पे भी हम X X X Y use कर सकते थे, लेकिन वहाँ पे याद करिए, यहाँ देखिए जब जेड जेड है, मान लीजिए यहाँ पे हमने एक्स यूज़ किया होता है, तो यहाँ नॉर्मली पिछले वाले में जो एक्स एक्स होता था वो फीमेल होती थी, पर यहाँ पे एक्स एक्स यहाँ पे होता है जेड जेड की जगह, तो ये तो मेल हो जाता, तो कन्फ्यूजन हो जाता। इसलिए हमने क्या किया है, हमने जो एलील्स को डिनोट किया है वो जेड और डब्ल्यू से किया है, ठीक है। तो देखिए ये है आपकी फीमेल हेट्रोगैमेटी। कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स भी होते हैं जिसमें जो फीमेल के एलील्स हैं वो डिफर करते हैं, इसीलिए फीमेल हेट्रोगैमेटी। इसमें फीमेल की बनावट में जो दो एलील्स होंगे वो अलग-अलग होंगे, सेम एलील्स नहीं होंगे। तो देखिए जेड जेड जो है सेम है, तो मेल में तो गैमेट सेम ही होंगे। तो देखिए जेड जेड को क्या लिख दिया हमने, मेल। जेड डब्ल्यू को क्या लिखा, अलग है, फीमेल हेट्रोगैमेटी हम पढ़ रहे हैं ना यहाँ पे। अब देखिए मेल हेट्रोगैमेटी में मेल डिसाइड कर रहा था सेक्स ऑफ ऑफस्प्रिंग्स, पर यहाँ पे कौन डिसाइड करेगा, फीमेल डिसाइड करेगी, ठीक है। दूसरा है आपका जेड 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 नॉट, तो जेड जेड क्या हो जाएगा, मेल, और जेड नॉट क्या हो जाएगा, फीमेल हो जाएगी, ठीक है। एक चीज अच्छे से याद रखिएगा, मेल हेट्रोगैमेटी के अंदर मेल डिसाइड करता है the sex of offsprings, और फीमेल हेट्रोगैमेटी में कौन करता है, फीमेल करती है, ठीक है। तो चलिए पहले वाले में आप क्या करेंगे, सेट करेंगे the alleles on the Punnett square. ठीक है, यहाँ पे भी आपको चार मिल गए। ठीक है, अब यहाँ पे जो भी सेम वाले होंगे वो मेल्स होंगे, जो डिफरेंट वाले होंगे वो फीमेल्स होंगे। ठीक है, इसका जो कॉमन एग्जाम्पल मिलता है आपको that is fowls, some butterflies, कुछ बटरफ्लाइज, क्योंकि कुछ बटरफ्लाइज दूसरा वाला भी फॉलो करते हैं, फ्यू फिशेस। ठीक है, अब दूसरे वाले की तरफ चलिए, जेड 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 नॉट। अब देखिए यहाँ पे क्या होगा, फीमेल ने जो दो एग्स बनाए, एक में तो है आपके गैमेट्स क्रोमोसोम्स और दूसरा वाला जो है जेड नॉट, उसमें क्रोमोसोम्स मिसिंग है। ठीक है, क्लियर होना चाहिए। अब आपने फिर इसको पुट इन कर दिया कहाँ, प्यूनेट स्क्वायर में। पुट इन करने के बाद यहाँ पे जेड जेड जितने जो सेम मिलेंगे वो मेल्स होंगे, जो डिफरेंट मिलेंगे वो फीमेल्स होंगे। ठीक है, क्लियर है आप लोगों को। अब अब इसके जो कुछ एग्जाम्पल, कुछ बटरफ्लाइज तो पहले वाले में थे, कुछ यहाँ आएंगे। Example few butterflies and moth, टिड्डी मॉथ्स, अभी जो हमला हुआ टिड्डी दल का मॉथ्स, तो मॉथ्स फीमेल हेट्रोगैमेटी में आते हैं, जेड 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 नॉट वाले टाइप में आते हैं। ठीक है, सो I hope आपको मेल और फीमेल हेट्रोगैमेटी क्लियर है। ये एक टेक्निक थी बस सेक्स डिटर्मिनेशन की। और ऑर्गेनिजम्स में, और कुछ ऑर्गेनिजम्स में कुछ अलग टेक्निक्स होती हैं of determination of sex in offsprings. ठीक है, तो चलिए अब हम नेक्स्ट बात करते हैं sex determination in Drosophila melanogaster और फ्रूट फ्लाई। काफ़ी इंटरेस्टिंग है वो, ठीक है, थोड़ा ध्यान से पढ़ेंगे उसको भी। चलिए ध्यान देते हैं कि इन ड्रोसोफिलास के अंदर हम कैसे डिटरमाइन करते हैं about the sex of offsprings. ठीक है, तो इन ड्रोसोफिला मैंने आपको बताया था कि क्रोमोसोम्स जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एक हो गया ऑटोसोम्स, एक हो गए सेक्स क्रोमोसोम्स। मैंने आपको बताया था कि सेक्सुअल कैरेक्टर्स को डिटरमाइन करने के लिए जो क्रोमोसोम्स रिस्पॉन्सिबल हैं those are the sex chromosomes, और बाकी बॉडी के जितने कैरेक्टर्स हैं उसको इन्फ्लुएंस करने के लिए जो क्रोमोसोम्स रिस्पॉन्सिबल हैं वो होते हैं ऑटोसोम्स। ठीक है, तो फ्रूट फ्लाई में जो ये सेक्स डिटरमाइन होता है कि ऑफस्प्रिंग मेल होगा या फीमेल होगी, ये हम सेक्स क्रोमोसोम और ऑटोसोम्स के रेशियो से करते हैं। ठीक है, मैंने आपको कहा था ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है और जेनेटिक्स में ड्रोसोफिला का बहुत इंपॉर्टेंट दर्जा भी है। ठीक है, तो ध्यान दीजिए। पहला है आपका कि जब सेक्स क्रोमोसोम और ऑटोसोम्स का जो रेशियो है अगर वो वन है, ठीक है, बराबर है, तो वो क्या होगी, वो फीमेल होगी। ठीक है, समझ आया? सेक्स क्रोमोसोम बाय ऑटोसोम्स, अगर इसके नंबर को हम डिवाइड करेंगे और अगर वैल्यू वन आएगी तो कौन सा ऑफस्प्रिंग पैदा होगा, फीमेल। ठीक है, अगर सेकेंड पॉइंट, अगर सेक्स क्रोमोसोम्स और ऑटोसोम का रेशियो जो है वो 0.5 होगा तो क्या जन्म लेगा? मेल। ठीक है, so I hope this is also clear to you. अगला, अगला वाला is very very important, ध्यान दीजिए, नए टर्म्स हैं इसमें। If the ratio of sex chromosomes by the autosomes varies between 0.5 to 1, तो किसका जन्म होगा? गाइनांड्रोमॉर्फ्स। क्या होता है गाइनांड्रोमॉर्फ्स? ऐसे ऑर्गेनिजम्स, ऐसे ड्रोसोफिलास जिनके बॉडी का कुछ हिस्सा मेल का होता है, कुछ हिस्सा फीमेल का होता है। ठीक है, तो गाइनांड्रोमॉर्फ्स के भी तीन टाइप्स हैं, क्या होता है, ठीक है। तो पहला एंटीरियर पोस्टीरियर, आगे वाला हिस्सा फीमेल का, पीछे वाला हिस्सा मेल का, एंड वाइस वर्सा। कभी-कभी आगे का हिस्सा भी मेल का हो सकता है, ठीक है, तो आगे का हिस्सा कुछ अलग, पीछे का हिस्सा कुछ अलग। गाइनांड्रोमॉर्फ्स के ये तीनों टाइप्स हैं, ठीक है। नेक्स्ट वन इज बायलैटरल। अगर बॉडी को आप बीचों बीच एक इमेजिनरी एक्सिस से डिवाइड करें तो एक लेफ्ट पार्ट जो मिलेगा वो मेल होगा, राइट पार्ट जो मिलेगा वो फीमेल होगा, एंड वाइस वर्सा, ठीक है। अगला सेक्स पायावॉल्ट्स, ठीक है, इसमें बॉडी के ज़्यादातर अंग जो है फीमेल के हैं, लेकिन कुछ कुछ पैचेस हैं, जैसे गाय की बॉडी पे होता है ना, तो वो जो पैचेस हैं या कुछ स्पेसिफिक पार्ट्स हैं वो मेल को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। बॉल्ड का मतलब आप समझते हैं ना, जो टकला इंसान होता है, ठीक है, वैसे ही पैचेस काइंड ऑफ, ठीक है। अब चलिए नेक्स्ट, अगर ये जो एक्स बाय ए रेशियो है, if it is less than 0.5, अगर ये 0.5 से कम होता है तो मेटामेल्स और सुपरमेल्स, ये ऐसे मेल्स होते हैं जिनकी बॉडी की जो थोड़ी सी परफॉर्मिंग टेंडेंसी होती है नॉर्मल मेल से अलग होती है, कम या तो ज़्यादा, ठीक है, नॉर्मल मेल से ज़्यादातर कम होती है, तो उन्हें हम मेटामेल्स कहते हैं। और अगर ये रेशियो जो है एक्स बाई ए का 1 से ज़्यादा हो जाता है तो वो हो गई मेटा फीमेल या तो सुपर फीमेल, ठीक है। So I hope this is clear to you. यहीं पे ख़त्म हुआ आपका ड्रोसोफिला। दो ऑर्गेनिजम्स और हम बात करने वाले हैं इस हैंड रिटन नोट में। पहला है क्रोकोडाइल्स और लिजर्ड्स, ठीक है, ये ओवीपेरस ऑर्गेनिजम्स हैं, अंडे देते हैं, ठीक है। तो उन्होंने मान लीजिए एग्स ले कर दिए और आसपास का जो टेम्परेचर जो है वो बहुत कम है, लो टेम्परेचर है, जहाँ पे इंक्यूबेशन हो रहा है, जहाँ पे इंक्यूबेशन समझते हैं ना, जैसे चिड़िया अंडा देती है उसको इंक्यूबेट करती है, माँ उस पर बैठ के उसे प्रॉपर कंडीशंस प्रोवाइड करती है, तो वही इंक्यूबेशन होता है। तो अगर ये इंक्यूबेट होते हैं ये ऑर्गेनिजम्स लो टेम्परेचर पे, तो उस अंडे से क्या बाहर आएगी? एक फीमेल बाहर आएगी, ठीक है। और अगर वही जो एग्स हैं, if they are incubated on high, in high temperature, तो क्या बाहर आएगा उससे? मेल बाहर आएगा, ठीक है। अब देखिए इसी का जो यहाँ पे है उसका जस्ट उल्टा होता है किसके ऊपर? टर्टल्स में, ठीक है। टर्टल्स में अगर लो टेम्परेचर मिलेगा, लो टेम्परेचर पे इंक्यूबेट होगा तो उससे क्या बाहर आएगा? उससे मेल बाहर आएगा, ठीक है। एंड if ये जो टर्टल्स के एग्स होते हैं अगर वो हाई टेम्परेचर में इंक्यूबेट होंगे तो उससे क्या बाहर आएगी? फीमेल, ठीक है। अगर आपका एक सवाल होगा कि मैम अगर इंक्यूबेशन जो है मॉडरेट टेम्परेचर में होगा, ठीक है, अगर मॉडरेट टेम्परेचर में इंक्यूबेशन होगा एग्स का तो 50% एग्स से बाहर आएगा क्या? 50% एग्स से बाहर आएगा, तो जो 50% एग्स से मेल्स बाहर आएँगे और 50% एग्स से फीमेल्स बाहर आएँगी, ठीक है। So I hope this is clear to you कि अगर मॉडरेट कंडीशंस हुए तो जितने भी एग्स हैं उसमें से 50% जो है वो हैच होके, हैच होना मतलब समझते होंगे आप फूटने के बाद, ठीक है, हैच होने के बाद उसमें से मेल्स बाहर आएँगे और 50% से फीमेल्स बाहर आएँगी, ठीक है। So I hope this is clear to you now. यहीं पे आपका ये वाला ख़त्म होता है। अब हम नेक्स्ट बात करने वाले हैं, next we can switch to sex determination in honey bees, ठीक है। चलिए नेक्स्ट will, पहला हमने देखा मेल हेट्रोगैमेटी, फिर फीमेल हेट्रोगैमेटी, नेक्स्ट हमने बात किया about the Drosophilas, next came your lizards and crocodiles, and the last one we discussed was your turtles, ठीक है। अगला है आपका sex determination in honey bees, मधुमक्खियों में कैसे सेक्स डिटरमाइन होता है, ठीक है। एक चीज़ में तो सारी चीज़ें कॉमन है कि देखिए एक जो मधुमक्खी का छत्ता होता है, ठीक है, उसमें एक क्वीन बी होती है, ठीक है। तो जितने भी मधुमक्खियों का जन्म होता है उस छत्ते में से सारे जो ऑफस्प्रिंग्स नए आएँगे उसमें एक ऑर्गेनिज्म का तो हाथ होता ही है, that is your queen honey bee, ठीक है। तो क्वीन हनी बी दो टाइप के एग्स देती है, ठीक है। पहला है अनफर्टिलाइज्ड एग और दूसरा है फर्टिलाइज्ड एग, ठीक है। मतलब क्या, पहला वाला जो एग दिया, देखिए ध्यान से देखिए हैंड रिटन नोट की तरफ, पहला वाला जो एग दिया that was unfertilised, मतलब क्या, एग से आके कोई भी मेल गैमेट जो है वो साथ में फर्टिलाइजेशन नहीं होगा, फ्यूजन नहीं होगा, ठीक है। तो अगर फर्टिलाइजेशन और फ्यूजन नहीं होगा तो वो अनफर्टिलाइज्ड एग जो है वो हैप्लॉइड रह जाएगा, एन, देखिए नीचे लिखा होगा हमने। अब ये अनफर्टिलाइज्ड एग्स जो है वो डेवलप हो जाएंगे इनटू मेल्स और ड्रोन्स, वो भी एन ही होंगे क्योंकि फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ है। फर्टिलाइजेशन के बिना जो ऑफस्प्रिंग्स डेवलप होते हैं उन ऑफस्प्रिंग्स के डेवलप होने के प्रोसेस को हम कहते थे पार्थेनोजेनेसिस। ये हमने ऑलरेडी रिप्रोडक्शन वाले चैप्टर में पढ़ रखा है, ठीक है। I hope आप लोगों को याद होगा, पार्थेनोजेनेसिस के बारे में भी हमने डिस्कस किया था, ठीक है। तो अनफर्टिलाइज्ड एग्स जो होते हैं आपको याद क्या-क्या रखना है, ये हैप्लॉइड होते हैं और ये जिस टेक्निक से ड्रोन्स में चेंज होते हैं, ड्रोन्स वो जो काम करते हैं बेसिकली, जो नेक्टर वगैरह कलेक्ट करते हैं, ठीक है। तो मतलब ये मेन हनी बी के अलावा जितने भी और, और मतलब हाइव में मिलेंगे आपको वो सारे काम करने वाले ही हैं, वर्कर्स, ड्रोन, सारे के सारे, ठीक है। बस जो क्वीन बी होती है वो राज करती है आप एक बी हाइव के ऊपर, और नए ऑफस्प्रिंग्स के जन्म में बहुत ज़्यादा रोल होता है उसका, ठीक है। अब जो दूसरे वाले एग्स हैं, फर्टिलाइज्ड एग्स, ठीक है, ड्रोन्स जो हैं वो हेल्प करते हैं इन इवन प्रोड्यूसिंग, क्योंकि फर्टिलाइज्ड एग्स भी तो चाहिए ना, फर्टिलाइजेशन भी तो करवाना है। तो ये वाले जो होते हैं ड्रोन्स, ये फर्टिलाइजेशन में भी हेल्प करते हैं। तो दूसरे जो एग्स हैं that is fertilised और ये डिप्लॉयड होते हैं टू एन, ठीक है। तो ये जो फर्टिलाइज्ड एग्स मिले, फर्टिलाइज्ड ऑफस्प्रिंग जो बना, ये भी दो तरीके के इंडिविजुअल्स में डेवलप, ऑफस्प्रिंग्स में डेवलप कर सकता है। वो क्या खाएगा उस पर डेवलप करता है। अब देखिए, अगर इन फर्टिलाइज्ड ऑर्गेनिजम्स ने रॉयल जेली खाया, रॉयल जेली खा लिया तो ये क्वीन में डेवलप हो जाएगा, और अगर इसने बी ब्रेड खाया तो ये स्टेराइल मेल्स में डेवलप हो जाएगा जो कि वर्कर्स होंगे। स्टेराइल मतलब क्या, जो कि फर्टिलाइजेशन में कोई रोल प्ले नहीं करते, ठीक है। लेकिन ये जो क्वीन डेवलप हो रही है, एक मधुमक्खी के छत्ते में एक ही क्वीन भी हो सकती है। तो मान लीजिए और हो गई डेवलप कैसे, पर क्या एक क्राइटेरिया है कि हाँ क्वीन भी होगी एक नहीं। अब मान लीजिए हो सकता है क्वीन भी बूढ़ी हो गई है कि वो बहुत सारे नए ऑफस्प्रिंग्स को जन्म नहीं दे पा रही, तब हमें ज़रूरत पड़ेगी एक क्वीन की। दूसरी बात, उस छत्ते को छोड़ के वो जा चुकी है तो फिर उस छत्ते को एक क्वीन बी की ज़रूरत पड़ेगी ही पड़ेगी, ठीक है। तो ऐसा होगा कि रॉयल जेली फीड करके क्वीन बी का जन्म होगा, ठीक है। या फिर और मतलब हो सकता है डेथ हो गई क्वीन बी की, ठीक है, तो ऐसा हो सकता है। तो ठीक है, I hope आपको यहाँ पे सेक्स डिटर्मिनेशन जो है हनी बीज के अंदर वो क्लियर है, ठीक है। अब एक हम नया देखने जा रहे हैं, फ्री मार्टिन्स। क्या होता है फ्री मार्टिन्स? देखिए, ये जो फ्री मार्टिन्स का डेवलपमेंट होता है मोस्टली ये काफ्स में होता है, मतलब गाय के जो बछड़े हुए, मतलब बछड़े बेसिकली बफेलोज, ये जो बछड़े पैदा होते हैं उनमें, ठीक है। तो कैसे, ठीक है, फ्री मार्टिन्स जो हैं बेसिकली एक इनफर्टाइल फीमेल होती है। इनफर्टाइल फीमेल मतलब जो कि जन्म नहीं दे सकती नए ऑफस्प्रिंग को, ठीक है। लेकिन इसकी बॉडी की बनावट जो है बहुत ही मैस्कुलिनाइज्ड होती है, मेल टाइप होती है, ठीक है। लेकिन उसकी बॉडी की जो ओवरीज होती हैं वो फंक्शनिंग नहीं होती, इसीलिए वो इनफर्टाइल होती है या तो स्टेराइल होती है। पर ऐसा क्यों हो जाता है, फीमेल ऐसी फ्री मार्टिन कैसे बन जाती है, ठीक है। देखिए नीचे मैंने एक्सप्लेन किया है। फ्री मार्टिन जो है इस फीमेल का डेवलपमेंट होता है जब ट्विंस जन्म ले रहे हैं। एक गाय के पेट में डाइजाइगोटिक मतलब डाइजाइगोटिक मतलब क्या, दो जाइगोट्स का बनावट हुआ है, वो साथ में डेवलप हो रहे हैं। तो एक जो है वो मेल है, दूसरा जो है वो फीमेल है, ठीक है। तो मेल और फीमेल के बीच में कनेक्शन हो गया। बीच में देखिए दो लाइंस बनाए हमने, साइटोप्लाज्मिक कनेक्शन हो गया है। साइटोप्लाज्मिक कनेक्शन जो हुआ है इसकी वजह से क्या हुआ है कि मेल के बॉडी में जो हार्मोन्स डेवलप हो रहे हैं वो फ्लो होकर कहाँ चले गए, फीमेल की बॉडी में, जिसकी वजह से कुछ मेल कैरेक्टर्स कहाँ चले गए, फीमेल के बॉडी में। तो उसकी बॉडी के अंदर की जो ओवरीज है वो सही से फंक्शनल नहीं हुई, उसका बिहेवियर भी सही नहीं रहा। अब ओवरीज नॉन फंक्शनल हो गई तो इस वजह से वो फीमेल जो है वो स्टेराइल हो गई या तो इनफर्टाइल हो गई, ठीक है। So I hope this is clear to you. यहीं पे ख़त्म होता है हमारा सेक्स डिटर्मिनेशन। अब देखिए आज की क्लास में हम एक और चीज़ करेंगे कि हम एक नया टॉपिक है म्यूटेशन, उसकी थोड़ी सी हम इंट्रोडक्शन लेंगे म्यूटेशन के बारे में और विस्तार में, लेकिन हम नेक्स्ट क्लास में जानेंगे। तो चलिए will take up with the introduction of mutation, ठीक है। अब ध्यान दीजिए, म्यूटेशन मैं फिर से कहूँगी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। स्टार मार्क कर लेंगे, आपके एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट और long note question point of view से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट। तो चलिए म्यूटेशन में होता क्या है, ठीक है। जो आप देखिए आपकी बॉडी जो है डीएनए से बनी होती, मतलब डीएनए का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है हर एक ऑर्गेनिज्म की बॉडी में। अब उस डीएनए की बनावट में अचानक से कुछ कारणों की वजह से अगर चेंज आ जाए तो इस प्रोसेस को हम कहते हैं म्यूटेशन। इस चेंज की वजह से बहुत सारे बदलाव देखने को मिलते हैं एक ऑर्गेनिज्म की बॉडी में, ठीक है, उसी के बारे में हम पढ़ेंगे, उसी से रिलेटेड डिजीजेस भी आगे हम देखेंगे। तो म्यूटेशन है क्या? म्यूटेशन is sudden और एब्रप्ट। सडन मतलब अचानक से कोई चेंज आ जाए, उसी को एब्रप्ट भी कहते हैं। In a DNA sequence, DNA में ही चेंज आता है म्यूटेशन में, ठीक है। It can result from DNA copying mistakes, ठीक है। डीएनए का नंबर जो कॉपी होता है, रेप्लिकेशन होता है, ठीक है, तो सही से नंबर्स सही से नहीं हो पाए, रेप्लिकेट कॉपी नहीं हो पाई, या तो सेल डिवीजन हो रही है, जब डीएनए का डिवीजन हुआ था ना, कॉपी बनी थी ना, सही से कॉपिंग हुई नहीं सेल डिवीजन के टाइम में, या तो ये जो डीएनए है ionizing radiation, X-ray, gamma rays, beta rays, delta, सारे जो टाइप के रेज होते हैं, इस टाइप के रेज के कांटेक्ट में आने में भी आपने सुना होगा जापान में हिरोशिमा एंड नागासाकी, यहाँ पे एक न्यूक्लियर बॉम्ब का मतलब विस्फोट कराया गया था, जिसकी वजह से आज तक इतने जनरेशन्स के बाद भी बॉडी जो है वो नॉर्मल नहीं होती बच्चों की। This is due to mutation only, ठीक है। तो आयोनाइजिंग रेडिएशन की वजह से भी हो सकता है, या तो कुछ इम्पोर्टेंट, कुछ ऐसे बहुत ही कड़े केमिकल्स उससे कांटेक्ट में बॉडी आए तो उसके वजह से भी म्यूटेशन हो सकता है। या तो कोई ही, जैसे अभी आपका कोरोना वायरस चल रहा है, अभी तो नहीं पता चल पाया है कि लंबे जनरेशन्स तक चलेगा या नहीं, तो इन्फेक्शन बाय वायरसेस, ठीक है। म्यूटेशन का देखिए एक मेन जो दिक्कत आती है म्यूटेशन होने के बाद, कि म्यूटेशन की वजह से जो इफेक्ट्स आते हैं एक ऑर्गेनिज्म की बॉडी में, वो आगे बहुत जनरेशन्स तक दिखते जाते हैं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि डीएनए में चेंज आता है और माँ बाप अपने बच्चों में क्या आगे पास करते हैं, डीएनए ही तो पास करते हैं ना। तो एक जनरेशन में अगर वो एंटर कर गया म्यूटेशन, तो आगे वो कब तक चलता रहेगा, बच्चों में कब तक उसके इफेक्ट्स दिखते रहेंगे, आप सोच भी नहीं सकते, ठीक है। तो देखिए इसको डिस्कवर करने वाले साइंटिस्ट जो थे म्यूटेशन को, that was Hugo de Vries in evening primrose, ठीक है। इस प्लांट के अंदर उन्होंने डिस्कवर किया था और इस इवनिंग प्राइमरोज का जो साइंटिफिक नेम है that is Oenothera lamarckiana. Very important MCQ question, ठीक है। अब एक नया टर्म आया आपके पास, म्यूटाजेन, ठीक है। तो म्यूटाजेन वो सब्सटेंस होता है जो कि म्यूटेशन करने में हेल्प करता है, ठीक है। तो it is a physical और chemical agent that changes the genetic material, usually DNA. Basically जो डीएनए मटेरियल या जेनेटिक मटेरियल को अफेक्ट करता है, जिसकी वजह से म्यूटेशन होता है, उसे ही हम म्यूटेशन कहते हैं। और ज़्यादातर किसको अफेक्ट करेगा, म्यूटेशन होता ही किस में चेंज आने की वजह से होता है, डीएनए में।
ठीक है, of an organism and thus increases the frequency of mutations above the natural background level. अब देखिए, म्यूटेशन तो नॉर्मली होता ही है, क्यों? क्योंकि डीएनए के नए नए कॉम्बिनेशंस तैयार होते हैं, इस वजह से म्यूटेशन होता है। लेकिन अगर जो नॉर्मल म्यूटेशन की फ्रीक्वेंसी है उससे ज़्यादा अगर म्यूटेशन दिख रहा है तो उसके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होगा? म्यूटाजन रिस्पॉन्सिबल होगा। ठीक है, तो म्यूटाजन को हमने क्लासिफाई किया है जो कि म्यूटेशन करा सकते हैं। तो mutagens can be of mainly two types, that is chemicals and physical और रेडिएशन। केमिकल्स में आते हैं बेस एनालॉग्स। ठीक है, एक बात हमेशा याद रखिएगा, बॉडी पे जो इफेक्ट है एसिड से ज़्यादा गंदा बेसिस का होता है। ठीक है, तो यहाँ पे भी आपका एग्जाम्पल में बेस ही है। ठीक है, तो बेस के कुछ एग्जाम्पल, फाइव ब्रोमो यूरेसिल, और देखिए इसका शॉर्ट फॉर्म है B U, five B U, five iodo uracil. ठीक है, तो सारे बेस एनालॉग्स हैं। अब देखिए किस चीज़ के एनालॉग का मतलब क्या होता है, जो कि सिमिलर प्रॉपर्टीज रखते हैं किसी चीज़ से। ठीक है, तो ये जो दोनों हैं ब्रोमो यूरेसिल या आयोडो यूरेसिल, ये एनालॉग्स होते हैं थाइमीन के, ब्रैकेट में लिख दिया मैंने थाइमीन। ठीक है, तो बेस एनालॉग्स लिखा तो है पर किसके एनालॉग होते हैं? थाइमीन के एनालॉग होते हैं। ठीक है, अगला जो केमिकल है जो कि काफ़ी मेन रखता है अपना जगह इन म्यूटेशन, that is alkylating agent. ठीक है, the last one is your acridine dyes. ठीक है, अब चलिए जो आपका नेक्स्ट टाइप ऑफ म्यूटाजन है दैट इज फिजिकल और रेडिएशन। ठीक है, दो टाइप के होते हैं, आपने पढ़ा होगा फिजिक्स में, ionizing radiation and non ionizing radiation. Ionizing radiation जो कि म्यूटेशन कराने में मदद करते हैं, that is X-ray, alpha rays, beta rays and your gamma rays. ठीक है, और जो आपके नॉन आयोनाइजिंग रेडिएशन जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट म्यूटेजन की तरह काम करते हैं, that is your UV rays और योर अल्ट्रावायलेट रेज। तो अल्ट्रावायलेट रेज जो हैं वो they are the major type of non ionizing radiation जो कि म्यूटेशन में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट क्लास में हम म्यूटेशन के टाइप्स इनके बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, सो आई होप आज की क्लास आपको क्लियर है, क्योंकि आज की क्लास आपकी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दोनों ही टर्म्स जो हैं, sex determination and your mutation, they are both very very important. ठीक है, so that's all for today. Thank you very much. Study well and take care.